जो निसंतान होता है, जिसके पास औलादें नहीं होती, अगर वो शासन करेगा तो वो लोग कल्याण की बातें नहीं करेगा। आज यथार्थ में देश में देखने को मैं
तो वही तो कह रहे हैं। तो फिर अगर राहुल गांधी जी प्रधानमंत्री बन जाते हैं, उन पे भी तो औलाद नहीं है ना।
शादी करके छोड़ना, शादी वाला में उसमें अंतर नहीं है।
नहीं नहीं, आपने निसंतान की बात कही ना,
आप फिर सुनिए ना भाई, अरे सुन ही नहीं रहे आप, प्रधानमंत्री की भाषा बोल रहे हैं। जसोदा बहन जी से शादी नहीं किए होते, अरे सवाल नहीं, सुन तो लो यार, शादी करने के बाद वो कुमारी रहेगी।
मतलब आपसे सवाल कर रहे हैं तो प्रधानमंत्री से।
आप प्रधानमंत्री की भाषा बोल रहे हैं कि जसोदा बहन जी कुमारी है, न वो सुहागन है न विधवा है, तो कृषि काला कानून ठीक उसी जसोदा बहन की तरह हो जाएगी जैसे हिंदुस्तान हो चुका है। आप समझिए, पर्सनल लाइफ हुआ, आप लोगों को शर्म नहीं आती?
नहीं, आप पर्सनल लाइफ में क्यों घुसते हैं आप लोगों के? और क्या है?
100 आदमी आप कैसे पर्सनल लाइफ हुआ?
नहीं, पर्सनल लाइफ नहीं है किसी की। कोई अपनी शादी करे ना करे वो उसकी मर्जी है, कोई छोड़े ना छोड़े वो संविधान अधिकार देता है।
बारे बा माने पेट्रोल, सुनिए, माने आपने किया तो कृष्ण लीला, दूसरे ने किया तो कैरेक्टर ढीला है। आप दूसरे पर आरोप लगाते रहे, आप लगातार आरोप लगाते रहे, आरोप फंसाते रहे।
आप मुद्दे से भागते रहेंगे।
आप सुनिए, भाजपा IT cell के लोग इसी सोशल मीडिया को सबसे अच्छा कहते थे, बूथ लेवल तक उन्होंने टूल किट बना रखा था। खुद देश का तारीपार गृह मंत्री रंगाबिल्ला दोनों बोलता था कि अगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया के लोग खबरें नहीं दिखाएंगे तो हम व्हाट्सएप में तब तक खबर भेज चुके होंगे जो बूथ तक पहुंच गया होगा। तो आज प्रधानमंत्री डरा क्यों हुआ है? क्यों यह सरकार, भाजपा की सरकार डरी हुई है कि सोशल मीडिया पर बैन लगाने के लिए प्रस्ताव पास करने जा रही है?
नहीं, कहाँ बैन कहाँ लगा रही है?
क्यों? अरे सुनिए ना, सब चल रहा है, तमाम सोशल एक्टिविस्टों को जेल के अंदर डाला जा रहा है। आप तमाम जो लोग विरोध में बोलते हैं, विरोध में लिखते हैं, AbhisarSharma की नौकरी कैसे गई?
नहीं, आपको तो नहीं डाला गया जेल में, आप भी तो विरोध में बोलते हैं।
आप सुनिए ना, अरे भाई, हाँ तो बोलते हैं तो क्या कम हमले होते हैं क्या?
आपको नहीं डाला जेल में।
75 बार हमले हो चुके हैं। और मुंबई में मैरीन ड्राइव थाने में किस लिए अरेस्ट किया था? क्या किसान आंदोलन के पक्ष में प्रचार करना क्या गुनाह है? क्या हमारा वहाँ गए थे रालेगांव सिद्धि, जब अन्ना हजारे के घर पर, उस अन्ना हजारे ने कहा था कि 84 साल की उम्र है, मैं किसान आंदोलन के साथ में हूँ। आखिर वो किस डर से पलटी मार गया जो जनवरी में आंदोलन में आने की बात कह रहा था? तो जो तमाम जो ये CBI, ED, स्थानीय पुलिस प्रशासन के द्वारा डराया जा रहा है, उसकी बात कीजिए ना। आपने कभी बात की, सरकार से पूछी कि पुलवामा घटना की जांच क्यों नहीं होती है? जिस ये आप पुलवामा घटना में क्या वो सैटेलाइट ये नहीं बताता है कि वो कार किसकी थी जिस कार में 300 किलो से अधिक RDX और जेलेटिन था? जो पुलवामा घटना के समय DSP वहां पदस्थापित था, वही दिल्ली चुनाव में 12 लाख रुपया लेकर आतंकवादी को ला रहा था, उस पर NIA chargesheet दाखिल नहीं कर पाया।
पंकज
पामेला गोस्वामी के आप ड्रग दो ड्रग दो ड्रग दो करने वाला, वो ड्रग लेके कलकत्ता से आ ही रही थी, पकड़ी गई।
अब तो अंबानी के घर के पास भी मिला है विस्फोटक।
अरे सुनिए ना, जितने भी देश में घटनाएं हुए, कौन गया था मसूद अजहर को जीजा समझ के छोड़ने पाकिस्तान? कौन गया था पाकिस्तान पर बधाई देने? कौन गया था पाकिस्तान में बिरयानी खाने? कौन गया था पाकिस्तान में चादर ओढ़ने? अगर यही पाकिस्तान डे पर देश का एक आम नागरिक बधाई दिया होता, या owaisi, राहुल गांधी, कोई भी पार्टी का नेता दिया होता तो क्या होता? ये सरदार पटेल का सम्मान है कि सरदार पटेल के नाम पर बने हुए स्टेडियम, मोटेरा स्टेडियम का नाम फकेरा के नाम पर रख दिया है।
लेकिन इंडिया जीत तो गया।
अरे भाई सुनिए ना, आप लोग तो सब चीज़ ऐसा ही जोर देते हैं। इंडिया जीता किसके बदौलत? वहाँ जाके रजत शर्मा और मोदी जी क्रिकेट के बैटिंग और बॉलिंग करके आए थे कि हमारे देश के सपूत करके आए थे? कैसा सरदार? आप देखिए, आपने देखा होगा बीबी पांडियन तमिलनाडु विंग का एक्स सर्विसमैन विंग का प्रेसिडेंट था, उसने Subhash Chandra Bose plus Swami Vivekananda equal to Narendra Modi. अरे भैया, देश के महापुरुषों का अपमान कर रहे, भगवान राम उंगली पकड़ के Narendra Modi के चल रहे। मोदी की मूर्ति इतनी बड़ी है, भगवान राम की छोटी सी, मतलब धरने को दिया बंदूक हो गए हवलदार, हैं? सम्मान है। कैसी कैसी बातें आप लोग करते हैं।
पंकज जी
सरदार पटेल को इतने अपमानित किया मरने के बाद भी, चूंकि सरदार पटेल ने RSS पर बैन लगाया था, RSS को देश के लिए खतरा बताया था। सरदार पटेल की स्वदेशी वस्तु निर्मित करने की बात वो कहते थे, किसानों की सम्मान के बात कहते थे। बरडोली सत्याग्रह सरदार पटेल ने किया था, तो आज अगर सम्मान करते थे किसानों की बात सुनते।
तो स्वदेशी की बात तो बाबा रामदेव भी करते हैं, आप फिर क्यों
भगवान श्री चाइना से जो मूर्ति है, बोले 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 अगर योग से बीमारी दूर होती तो बाबा रामदेव कोरोनिल की फर्जी दवा स्वास्थ्य मंत्री और नितिन गडकरी जैसे मंत्री के बीच में जो उन्होंने लॉन्च किया था, आईएमए के डायरेक्ट बावजूद उन्होंने WHO का फर्जी आंकड़ा पेश किया था, तो क्या उस पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए थी?
बोलिए विरोध करते हैं?
जब योग से बीमारी ठीक हो जाता तो इनको हॉस्पिटल में भर्ती होने की ज़रूरत क्या पड़ी?
कार्रवाई बाबा रामदेव से पहले मंत्रियों पर होनी चाहिए ना, स्वास्थ्य मंत्री।
अरे भाई सुनो तो सही, बालकृष्ण और बाबा रामदेव एम्स में इलाज कराने क्यों गया? आप बताइए ना। आप लोग सवाल सरकार से पूछ, अरे फिर वही बात
नहीं नहीं नहीं, आप सवाल फिर घुमा रहे। वो स्वदेशी की बात करते हैं नहीं बाबा रामदेव करते हैं नहीं करते?
है।
स्वदेशी की बात करते हैं बाबा रामदेव, नहीं करते?
बाबा रामदेव धर्म के साथ जोड़ के सब चीज़ स्वदेशी हो गया, अब बाकी दूसरा अगर बनाता है तो वो विदेशी हो गया। आप बताइए ना, बाबा रामदेव का वो बात आपको नहीं याद है? बच्चों 25-30 रुपये पेट्रोल डीजल मिलना चाहिए कि नहीं? 200 रुपये का सिलेंडर मिलना चाहिए कि नहीं? हर गांव पंचायतों को 200-200 करोड़ रुपया मिलेगा, अमेरिका और ब्रिटेन से आगे पहुंचेगा। तो रजत शर्मा जैसे पत्रकार का साथी बन रहे आप, अभी कभी सवाल किए? बाबा रामदेव लिखता है लाखों बरस पुराना हिमालय की गोद से निकाला गया नमक, और नीचे में एक्सपायरी डेट रहता है लिखा हुआ, नहीं लाता खोद के तो हुए परे परे सर जाता है।
खरीद रही है ना देश की जनता तो।
अरे फिर देश में सब तरह के लोग हैं। जब देश आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था तो सावरकर, नाथूराम गोडसे जैसे लोग, RSS Hedgewar जैसे लोग, देशद्रोही लोग, अंग्रेजों के दलाल और मुतलबे चाटने वाले लोग भी तो थे। तो क्या सब आप वही श्रेणी में जोड़ रहे हैं क्या? देश में हर तरह के लोग हैं, बात उसकी नहीं होती, बात उसकी होती कि आप देखिए कि किस तरीके से बाबा रामदेव जो साइकिल पर मट्ठा बेचता था, जो बड़ी बड़ी बातें कहता था, जो इंडिया अगेंस्ट करप्शन का एक बहुत बड़ा मंच बनाया था, तो आज इतने बड़े देश में जो घोटाले हो रहे, देश बेचा जा रहा है, देश में करप्शनों की अंबार है, आपको हिम्मत है? अजीत डोभाल जी फाउंडर मेंबर हैं स्वामी विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन के, जिसमें चाइना की 9 संस्थाओं ने, विदेश की कई संस्थाओं ने चंदा दिया। देश को अस्थिरता में लाने वाले लोग, जब देश विश्व की तीसरी महाशक्ति थी, हमारी जीडीपी अमेरिका जैसे देश घबरा रहे थे, एक साजिश के तहत उस विकास को रोका गया, विनाश की ओर ढकेला गया। सिर्फ MS Golwalkar RSS के द्वितीय गुरु, आप जाके RSS के कार्यालय में किताब खरीदे, फिर भर बात
नहीं, आप कह रहे हैं कि अमेरिका की चाल रही है, देश की जनता नहीं जानती, वोट तो देश की जनता ने दिया ना। वो तो कह रहे देश में, वो तो देश में विनाश हो रहा, हमें विकास चाहिए, इसलिए तो मोदी जी को लाए वो लोग।
आप बरगला दीजिएगा, सुनिए ना, तो यही ना, वही ना बात है। घाट घाट पर बानी बदले, कोस कोस पर कपड़ा, हर प्रदेश में लंबी लंबी फेंके, इसी का नाम है नरेंद्र दामोदर दास मोदी। एगो पहली आपसे पूछते हैं, 5 लाख का बूट और 10 लाख का सूट, 24 घंटा जो बोले झूठ पर झूठ, उसका नाम बता दीजिए। किसी से पूछे सब बता देगा, सब जानता है Narendra Modi. एक बात आप सच बताइए, जो प्रधानमंत्री ने कहा हो और वो किया हो, प्रधानमंत्री ने फिर से, अरे
अरे झूठ भले से बोला, देश की जनता विश्वास तो उन्हीं पे करती है ना, और बिना विश्वास के नहीं करती।
विश्वास कहाँ करती है? विश्वास करती तो आंदोलन पर है। सारा ईवीएम का कमाल है, आप समझिए। जो
राजस्थान में ईवीएम का कमाल था, पंजाब में ईवीएम का कमाल था, नहीं दिल्ली में ईवीएम का कमाल था।
क्या ईवीएम छोटे छोटे चीज़ों पर जहाँ अरे सुन तो लीजिए ना, दिल्ली में हाईजैक करने की कोशिश की गई, टीवी में ट्रेंड चलाया गया। ये तो शुक्र हो कि दिल्ली के जो आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता थे उन्होंने स्ट्रांग रूम की रखवाली की, अगर नहीं की होती तो आंकड़े हेरफेर हो जाते। जैसे बिहार में आपने देखा होगा, इलेक्शन कमीशन ने 119 सीटों पर राष्ट्रीय महागठबंधन के लोगों को जीत दर्ज कराई थी, लेकिन बाद में फैसले पलट दिए गए, 110 को ही सर्टिफिकेट दी गई। प्रधानमंत्री जी 12 बजे बधाई देते हैं नवनिर्वाचित विधायकों को और इलेक्शन कमीशन 1 बजे देता है, तो ये रिश्ता क्या कहलाता है? आप जो बात कह रहे हैं, आपने रंजन गोगोई जैसे जज को भी देखा होगा, जिन लोगों ने तारीपार को जमानत दी, जिसने बरी किया, आज देश के बड़े बड़े पोस्ट पर बैठे हुए हैं, और जिसने उस पर संज्ञान लेने की कोशिश की, जज लोया की हत्या हो गई, उसका कोई नाम लेने वाला नहीं है। रंजन गोगोई में राफेल में देखे होंगे, उनको राज्यसभा में भेजने की तैयारी चल रही है।